हेलो स्टूडेंट्स, मैंने पहले आपकी Arithmetic Function जिसमें आपका additive function और मल्टीप्लिकेटिव फंक्शंस, इस पर मैंने वीडियो बनाई थी। उस पर कुछ कमेंट्स थे कि वो हमारी वीडियो बिल्कुल भी समझ में नहीं आई है, ठीक है, और वो आपको जो है कि बिल्कुल सिर के ऊपर से जा रही है। तो मैं केवल आज additive function पर आपको एक वीडियो बना के दूंगा, ठीक है। उसके बाद मैं आपको मल्टीप्लिकेटिव पर भी वीडियो बनाऊंगा। तो इसमें additive function में हमारा क्या है कि मैंने कोई भी पहले additive function होता क्या है। अब मैंने कोई भी f कोई फंक्शन लिया है और n one into n two, अब इसमें एन वन एन टू मेरे कोई भी पॉजिटिव नेचुरल नंबर्स हैं जिनका जो एच सी एफ है, इन दोनों का हमारा जो एच सी एफ है वो मेरा वन है। और यदि ये आपका एफ एन वन और plus N two, F N two इसके इक्वल आता है तो हम इसको कहेंगे हमारा ये फंक्शन additive function है। यदि मैंने एन और एन टू ऐसे नंबर्स लिए हैं कि जिनका H C F other than one है, means F N one into N two where H C F of N one and N two is not equal to one, means these are not coprime. और if this is equal to F N one और plus F N two, then this function will be, will be completely, completely additive function, completely additive function. ये आपका कंप्लीट एडिटिव हो जाएगा। तो ये तो हमारा होता है additive function. तो मतलब हमारा फंक्शन एडिटिव है या वो कंप्लीटली एडिटिव है कुछ। अब मैंने आपको एक फंक्शन दिया है, मैं अब इसको एग्जाम्पल ले रहा हूं यहां पर कि tau n where n is positive natural number and this is equal to number of numbers of all positive divisors, number of positive divisors और where n belongs to natural number. ये मैंने कोई फंक्शन लिया है। अब मैं यहाँ पर एग्जाम्पल, क्योंकि मैंने पिछला उसमें क्या है कि एक एग्जाम्पल लिया था तो उसमें आपको कुछ नहीं। अब मैं ऐसा एग्जाम्पल लूंगा जिनका एच सी एफ वन भी हो सकता है और अदर, अलग अदर देन वन भी हो सकता है। तो मैंने पहले लिया आपका कि टाउ थर्टी सिक्स। अब मुझे देखना है कि टाउ, टाउ थर्टी सिक्स जो है ये किसके इक्वल है। तो मेरा जो फंक्शन है वो कह रहा है कि number of all positive divisors, तो इसको जो डिवाइड करेगा थर्टी सिक्स को, तो थर्टी सिक्स को डिवाइड करने वाले जो नंबर्स हैं, मैं यहाँ ब्रैकेट में लिख रहा हूँ, वन से डिवाइड हो सकता है, टू से डिवाइड होता है, थ्री से आपका डिवाइड होता है, फोर से डिवाइड होता है, सिक्स से डिवाइड होता है, नाइन से डिवाइड होता है, ट्वेल्व से डिवाइड होता है, एटीन से डिवाइड होगा और थर्टी सिक्स से। तो जो टोटल डिवाइजर्स हैं one two three four five six seven eight nine, तो it means tau thirty six is equal to nine. अब मैंने इस थर्टी सिक्स को टाउ थर्टी सिक्स इसको मैंने लिखा कि दो नंबर का प्रोडक्ट, तो आप ऐसे नंबर सेलेक्ट करो जिनका एच सी एफ वन हो। तो मैंने इसको टाउ फोर इंटू नाइन लिखा। अब देखो इनका एच सी एफ मेरा वन आ रहा है। आपको नहीं जी मैं टाउ इसको two into twelve, three into twelve भी लिख सकता हूँ, अब भी आपका थर्टी सिक्स आ रहा है। आपको जी इसमें से एटीन इंटू टू भी लिख सकते हैं हम, तो ये एटीन इंटू टू भी आ रहा है। इन दोनों केसेज में आपका जो एच सी एफ है is not equal to one, इनमें एच सी एफ वन नहीं है इन दोनों केसेज में, जबकि इसमें आपका एच सी एफ वन है। तो मैं अब इस, अ, पार्ट में चेक करता हूं। तो according to this property F N one means tau four into nine, you can write tau four plus tau nine. अब आपके फोर के जो टोटल डिवाइजर्स हैं, तो टोटल जो फोर को डिवाइड कर, फोर के जो आपके डिवाइजर्स हैं वो वन है, टू है और आपका फोर है। It means three divisors only. और नाइन के डिवाइजर्स से आपको नाइन वन से डिवाइड होता है, थ्री से डिवाइड होता है और आपका नाइन से डिवाइड होता है। तो इसके भी आपके थ्री हैं, तो this will be equal to six. But left hand side it is equal to nine. तो इसमें आपके जो टोटल डिवाइजर्स हैं means tau thirty six, left hand side आपका ये मैंने पहले लिखा हुआ है नाइन है, और tau four into nine is equal to six, क्योंकि इसके फोर के डिवाइजर्स वन टू और फोर ही थे, केवल थ्री थे, नाइन के भी आपके वन थ्री और नाइन ही डिवाइजर्स थे। तो ये टोटल सिक्स है। Therefore left hand side is not equal to right hand side. Therefore this function, अब एच सी एफ वन है मीन्स नॉट एडिटिव, तो आपका जो टाउ थर्टी सिक्स है नॉट additive function, ये आपका एडिटिव नहीं है, this is not additive function. तो ये हमारा एडिटिव में हमने ये देखना था। अब मैंने इनका दूसरा एग्जाम्पल लिया थ्री और ट्वेल्व को, तो tau three into twelve you can write tau three plus tau twelve. So divisor of three, three के डिवाइजर्स आपका वन एंड थ्री टू हैं केवल, थ्री के डिवाइजर्स वन से डिवाइड होता है और थ्री से डिवाइड होता है, ट्वेल्व के वन से डिवाइड होता है, टू से आपका डिवाइड होगा, थ्री से आपका डिवाइड होगा, फोर से आपका डिवाइड होगा, सिक्स से आपका डिवाइड होगा और आपका ट्वेल्व से डिवाइड होगा। तो ये हमारा जो है इसमें सिक्स आपके टोटल डिवाइजर्स हैं, तो ये टोटल is equal to eight. तो यहाँ पे देखो एच सी एफ आपका अब वन नहीं था, यहाँ पर मैंने एच सी एफ वन लिया था, तो इसमें left hand side is not equal to right hand side, क्योंकि इसमें आपके नाइन फैक्टर्स आ रहे हैं, one two three four five six seven eight nine, और इसमें आपके नाइन फैक्टर्स नहीं आ रहे हैं। तो ये आपका left hand side is not equal to right hand side, तो therefore it is not completely additive. अब आप सेकंड है थर्ड एग्जाम्पल एटीन को आप चेक करेंगे, तो tau eighteen you can write tau two plus tau eighteen.
अब टाउ टू इसके जो फैक्टर्स हैं वो केवल टू में वन से डिवाइड होता है और टू से। अब एटीन आपका वन से डिवाइड होगा, टू से डिवाइड होगा, थ्री से डिवाइड होगा, सिक्स से डिवाइड होगा, नाइन से डिवाइड होगा और एटीन से डिवाइड होगा। तो ये मेरे आपके पास सिक्स होते हैं, तो ये टोटल आपका एट, जबकि मेरा टाउ टू इंटू एटीन थर्टी सिक्स, तो एट, और ये जबकि मेरी, मेरी वैल्यू है nine, so therefore left hand side is not equal to right hand side. So therefore this function neither completely additive nor additive function. तो ये हमने एडिटिव में चेक करना है कि हमारा जो अब यहाँ पर फंक्शन वो कुछ भी देगा आपको। अब मैं इसका सेकंड एग्जांपल लेता हूँ कोई भी। अब मैं इसके इसी के लिए मैं मल्टीप्लिकेटिव का कोई भी एग्जाम्पल लेता हूँ आपका, या डिवाइजर का किसी का भी आप ले सकते हो, इसमें अलग अलग फंक्शंस हैं। तो इसमें sum of all positive divisors लेता हूँ मैं। अब F N is equal to sum of all positive divisors, all positive divisors where n belongs to natural numbers. Next example यहाँ सिग्मा कर देता हूँ, सिग्मा एटीन। तो अब यहाँ पर एफ एन था तो यहाँ पर वो आपको लिखेगा सिग्मा, यहाँ एफ की जगह सिग्मा लिख देगा। आपको वो सिंबल आपने यूज करना है, वो आपको स्टेटमेंट देगा यहाँ से। अब, अब sigma eighteen sum of all positive divisors. अब एटीन के जो डिवाइजर्स हैं, वन इसका डिवाइजर है, टू इसका डिवाइजर है, थ्री इसका डिवाइजर है, सिक्स इसका डिवाइजर है, नाइन इसका डिवाइजर है और आपका एटीन इसका डिवाइजर है। तो अब सम ऑफ डिवाइजर्स, इनका हम सम करेंगे तो sum of divisors equal to one plus two plus three plus six plus nine plus eighteen. तो थ्री और थ्री सिक्स ट्वेल्व, ट्वेल्व और एटीन थर्टी, थर्टी नाइन, ये आपका सम ऑफ डिवाइजर्स। अब एटीन को आप स्प्लिट कर सकते हो, तो मैं पहले इनके प्राइम नंबर्स जिनका मतलब एच सी एफ आपका जो है वो वन आए, वो ऐसे नंबर लेता हूं। तो मैंने टाउ एटीन को लिखा हुआ, सॉरी सिग्मा एटीन को मैंने लिखा हुआ है सिग्मा, अ, टू इंटू नाइन, और एडिटिव के लिए सिग्मा टू और प्लस सिग्मा नाइन। अब डिवाइजर ऑफ टू, तो डिवाइजर ऑफ टू वन और टू, तो वन प्लस टू हो जाएंगे ये, और प्लस डिवाइजर ऑफ नाइन, वन इसका डिवाइजर है, टू नहीं है, थ्री इसका डिवाइजर है, फोर नहीं है, फाइव सिक्स नाइन इसका डिवाइजर है। तो इनका आपका सम हो गया थ्री और प्लस इनका हो गया ट्वेल्व और थर्टीन, Thirteen plus three sixteen. So this is a left hand side 18, that is 39 is not equal to right hand side, so this is not additive function. अब इसमें मैं लेता हूं आपको कि इसका जो कंप्लीटली एडिटिव के लिए तो 18 में आपके ऐसे फैक्टर्स 6 और 3 लेते हैं, तो मैं टाउ 18 को मैंने लिखा, सॉरी सिग्मा 18 को मैंने लिखा 6 इंटू थ्री। अब सिग्मा 18 मीन्स सिग्मा 6 और प्लस सिग्मा 3। अब इसमें H C F of 6 and 3 is not 1। इसमें आपका H C F 2 and 9 is 1। यहाँ एच सी एफ जो था वो आपका 1 था, यहाँ पर जो एच सी एफ है that is not 1, that is 3। अब इसमें सिग्मा 6, 6 के जो डिवाइजर्स हैं, 1 इसका डिवाइजर है, 2 इसका डिवाइजर है, 3 इसका डिवाइजर है, 4 इसका डिवाइजर नहीं है, 6 इसका डिवाइजर है, प्लस 3 का डिवाइजर 1 है और आपका 3 है। तो इसके जो डिवाइजर्स हैं 1 और 2 3, 6 और 6 12 और plus 4, so this will be equal to 16. So sum of all divisors, that is 16, and in case of this sum of divisor is 39. So left hand side is not equal to right hand side. So this is not completely additive. So neither this function is neither this function completely additive nor additive function. तो ये आपने एडिटिव में चेक करना है। तो यहाँ पर आपका फंक्शन जो भी गिवन है आपने उसके अकॉर्डिंग इसको स्प्लिट करना है। तो मेन आपका additive function में ये होता है।